समय जो है काफी कम बचा हुआ है अभी बीएस यदुरप्पा जो है उनका भविश्य क्या रहेगा देखे बीएस यदुरप्पा का अगर भविश्य अच्छा होता तो 36 गेंटे से 48 गेंटे के चीफ मिनिस्टर बनकर वो गिरते ना तो यदुरप्पा की कुन्डली जब आपके शो के माध्यम से ही हमने बोला था यदुरप्पा जादा से जादा 96 गेंटे के 96 ओवर के चीफ मिनिस्टर है वहाँ पे जेडी-उ के कुमारशवामी जो है चीफ मिनिस्टर बनेंगे और वही हुआ यदुरप्पा की कुंडली डेफिनेटली व्रिष्चिक राशी की है इस वक्त उनकी अगर कुंडली का धिन करे तो चंद्रमा की महादशा चल रही है चंद्रमा व्रिष्चिक राशी का मैं पहले ही कहते आया हूं नीच होता है 2022 तक उनके उपर डेफिनेटली अच्छा योग नहीं है ये जो 18,000 करोड रुपए के गुठाले का एक उनके उपर आरोप लगा है वो सक्त है के जूट है ये तो ED या फिर CBI तै करेगी मैं पंडित होने के माद्यम से उनकी ग्रहदशा को देखता हूं कि उनको अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए आगे आने वाले दिनों में यदुरप्पा साहब जो है उनके उपर 8 से 10 महीने डेफिनेटली बहुत अच्छे नहीं है उनको क्योंकि गुरू जो है वो केंदर में बैठा हुआ है उनको अपने पेट का और कहीं न कहीं अपने डाजेशन सिस्टम का लाजर इंटरस्टाइन, स्मॉलर इंटरस्टाइन, लिवर का पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए और आई डॉन्ट सी सम की यदुरप्पा साहब जो है इन और कई अरोप उपर लग सकते हैं आगे आने वाले दिनों में जी